नमस्कार, मैं मनीष स्वागत करता हूं आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आपके 19 तारीख ख़त्म हो गए हैं और कोई एक्सटेंशन का लेटर भी नहीं आया है, नोटिस भी नहीं आया है कि आपका जो फॉर्म फिल का जो डेट है वो एक्सटेंड किया जाएगा। और ऐसा पूर्वानुमान ही भी था कि आपका जो फाइनल डेट है वो 19 ही है और इसके बाद आपके कौन से जोन में कितने फॉर्म भरे गए हैं इसका भी डेटा पता चल जाएगा और आ, कितना कंपटीशन है ये भी आपको पता चल जाएगा। तो अब हम यहाँ से जो फॉर्म डेट है वो ख़त्म होने के बाद तमाम चीज़ों पे डिस्कस करेंगे इन फ्यूचर के भी वीडियो में कि क्या इसमें किस तरीके से आपका कंपटीशन रहने वाला है। यहाँ पे देखिएगा टोटल फॉर्म कितने फिल हुए हैं उस पर हम चर्चा करेंगे। इससे पहले वीडियो शुरू हो, अगर आप alp की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ से पिछली बार ही तकरीबन चालीस हज़ार बच्चे सिलेक्शन पाए हैं। 85% क्वेश्चन इसी के मॉक टेस्ट से आए हैं। तो टेस्ट बुक का अगर आप पास प्रो खरीदते हैं लाइफ टाइम के लिए तो चार सौ तिरासी रुपया पड़ेगा। आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ज़िंदगी भर आपको यहाँ से मॉक टेस्ट मिलता रहेगा। ये ऑफर आपके 19 से 22 फरवरी के बीच ही है और अगर आप सिलेक्शन पा लेते हैं तो आप अपना पैसा वापस भी ले सकते हैं। ERMANISH coupon code use कीजिएगा तो 12% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल रहा है। तो जल्दी से इस ऑफर को ग्रैब कीजिए और अपनी तैयारी को बूस्ट कीजिए। तो मैं बात कर रहा था कि कितना फॉर्म फिल हुआ है। अगर हम बात करें कि फॉर्म की आ, कितना फिल हुआ है तो अराउंड 20 लाख जो है वो फॉर्म फिल हुए हैं। उसमें से हो सकता है कि 30-35 हज़ार ऐसे भी फॉर्म होंगे जो कि पैसा नहीं पे करने की वजह से रिजेक्ट हो गए होंगे या होंगे, ऑब्वियस है हो गए होंगे या होंगे, बात बराबर ही है। तो तकरीबन आप मान के चलो कि 19 लाख जो एक्यूरेट कम से कम तो फॉर्म फिल हुए हैं। हालांकि एग्जैक्ट जो डेटा है वो आरटीआई लगा दी गई है। आरटीआई का रिप्लाई जैसे ही आता है आपको मैं बता दूंगा। तो चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो अब बात कर लेते हैं एक एक जोन की, कहाँ पे कितना फॉर्म अप्लाई हुआ है। बिलासपुर की बात करें तो सबसे ज़्यादा यहाँ पे फॉर्म फिल हुआ है, लेकिन इस बात पे आप कतई मत जाइएगा कि जहाँ से फॉर्म ज़्यादा फिल हुए हैं वहाँ से कट ऑफ ज़्यादा जाएंगे। इस बात पर कोई आ, मतलब कि ऐसा नहीं है कि वहीं का कट ऑफ ज़्यादा जाएगा। तो सिकंदराबाद की बात कर लेते हैं। यहाँ अच्छा बिलासपुर में कितना गया है, चार लाख बारह हज़ार एक सौ पैंसठ। सिकंदराबाद की बात करें और ये जो डेटा है वो लास्ट कल के बारह बजे तक का, जो रात के बारह बजे है उस तक का डेटा है, ठीक है। हो सकता है कि 200-400 ऊपर नीचे हो सके। मैं जब मेरे पास इकट्ठा हुआ हो डेटा, किसी और के पास इकट्ठा हुआ हो तो 1500 ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन रजिस्ट्रेशन नंबर के आधार पे यही डेटा आपके शो कर रहे हैं। सिकंदराबाद की बात करें तो दो लाख छिहत्तर हज़ार चार सौ पचपन और अगर मुंबई की बात करें तो एक लाख अंठानवे हज़ार चार सौ इकसठ, बेंगलोर की बात करें तो एक लाख अठहत्तर हज़ार चार सौ अठहत्तर, उसके बाद भुवनेश्वर की बात करें तो एक लाख सात हज़ार ग्यारह, प्रयागराज की एक लाख पंद्रह हज़ार बहत्तर, सॉरी एक लाख एक हज़ार पाँच सौ बहत्तर। कोलकाता की बात करें तो तकरीबन एक लाख के अराउंड है, निन्यानवे हज़ार के अराउंड आप मान के चलो कि तो एक ही लाख आप मान के चलो। अहमदाबाद की बात करें तो अट्ठासी हज़ार चार सौ तैंतालीस। चेन्नई की बात करें तो seven four two five four five यानी कि चौहत्तर हज़ार दो सौ पैंतालीस। भोपाल की बात करें तो six five three seven eight यानी कि पैंसठ हज़ार तीन सौ अठहत्तर। रांची की बात कर लेते हैं तो तिरसठ हज़ार एक सौ निन्यानवे। मालदा की बात कर लेते हैं तो छप्पन हज़ार एक सौ अड़सठ है। चंडीगढ़ यहाँ पे भी थोड़ा ठीक ठाक फॉर्म गए हैं, सैंतीस हज़ार एक सौ ग्यारह। गोरखपुर इकतीस हज़ार एक सौ अड़सठ। गुवाहाटी इक्कीस हज़ार आठ सौ पंचानवे। सिलीगुड़ी में गई है फॉर्म इक्कीस हज़ार एक सौ अड़सठ। पटना की हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पे छब्बीस हज़ार एक सौ इकहत्तर फॉर्म गिरे हैं और आपके तिरुवनंतपुरम बीस हज़ार चार सौ दो और मुजफ्फरपुर की हम बात कर लेते हैं तो सोलह हज़ार चार सौ बयालीस फॉर्म गए हैं। तो ये टोटल फॉर्म है लगभग उन्नीस हज़ार समथिंग यानी कि बीस सॉरी उन्नीस लाख समथिंग यानी कि बीस लाख के अराउंड और कट छट के यानी कि जो इसमें से बहुत सारे फॉर्म रिजेक्ट होंगे तो उस आधार पे 19 लाख के अराउंड फॉर्म गए हैं। हालांकि पिछली बार से थोड़ा सा कम ही फॉर्म है, चूँकि नंबर ऑफ वैकेंसी कम है तो इस बार मनोबल टूट गया है बच्चों का, जिस वजह से बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जो पिछली बार आ, किसी आ, डिग्री हुआ तुरंत भर दिए बिना पढ़े हुए, तो इस बार थोड़ा सा कतरा रहे हैं भरने के लिए, चूँकि यहाँ पे वैकेंसी काफ़ी कम है तो बच्चे थोड़ा सा डिमोरलाइज हो चुके हैं। तो इस बार हो सकता है इस वजह से थोड़ा सा कम फॉर्म डाले गए हैं। हालांकि ये alp की है, टेक्नीशियन की वैकेंसी जैसे ही ओपन होगी तो वहाँ पे भी बच्चे अप्लाई करेंगे और वहाँ पे भी अराउंड आप मान के चलो कि 20 लाख के अराउंड फॉर्म भरे जाएंगे। आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।